तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? आई होप आप अच्छे होंगे। तो मैं जो आपको अपडेट देने वाला हूँ आज बोर्नियो टूल के बारे में, स्कीमेटिक डायग्राम टूल के बारे में अपडेट देने वाला हूँ। तो ये जो बोर्नियो का टूल है, क्या अपडेट है क्या अपडेट नहीं है, सारा बग मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। जो भी है वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आपको पता है तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, पर वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो मैं बोर्नियो को बहुत अच्छा लगा मुझे इसको चला करके, और बहुत ईजी है। जब आप समझ जाएंगे तब आपको बहुत ईजी लगेगा। तो मैं बोर्नियो को ओपन कर लेता हूँ और देखता हूँ इसका अपडेट कैसे आपको अपडेट करना है कभी भी। तो ये मैं आपको सारा शुरू से स्टेप बाय स्टेप, तो जैसे लॉगिन पे आप क्लिक करेंगे तो आपको वो जो भी अपडेट आएगा रिसेंटली, आपको कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं है। आप इसी टूल से यहीं से जैसे आप बोर्नियो को ओपन करेंगे तो आपका टूल अपडेट के लिए बोलेगा। तो देखिए जैसे ही इंटरफेस को आप करेंगे वहाँ पे आपका जो अपडेट है वो बता देगा कि जो बोर्नियो का स्कीमेटिक डायग्राम टूल है उसमें क्या-क्या अपडेट आया हुआ है। तो देखिए जैसे ही आपने ओपन किया यहाँ पे फ्रेंड, तो देखिए अपडेट का एक मैसेज आ चुका है कि यहाँ पे जो इसके बिग है, जो पीसीबी आपको नहीं दिखाई देती, जो यहाँ पे उसका जो कलर है, बग जितने भी जो दो बग हैं उसको तीन बग को इन्होंने फिक्स कर दिया है। आपके जो तीनों बग्स हैं ये आपको बहुत ही ईजी तरीके में बहुत ही अच्छा इन्होंने ये जो सॉर्ट आउट किया है फ्रेंड्स, मैं बताना चाहूँगा। तो जो इसके बग हैं, बिग व्यू आपको देखने में जब दिक्कत आता था, डॉक्यूमेंट को जब आप रीड करते थे, स्कीमेटिक डायग्राम को जब आप रीड करते थे, वर्ड प्रेस जब आप किसी वर्ड को टाइप कर रहे हो या फिर कि जब आपको वर्ड टाइप करने में बहुत दिक्कतें होती थी, तो जो उसका वर्ड है, जैसे मैं स्कीमेटिक डायग्राम में आगे आपको चल के दिखाऊंगा, तो अपलोड को आपको यहाँ पे अपडेट पे क्लिक कर देना है और ये जैसे ही अपडेट होगा तो ये रिस्टार्ट अपने से हो जाएगा। तो मैं आपको दिखाऊंगा जो आपको वर्ड आप जो करते थे तो क्या आपको दिक्कतें आती थी और कितना अच्छा होने वाला है। आप वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखिएगा तो आपको बहुत अच्छा लगेगा कि हाँ जो भी है जो मैं आपके लिए कंटेंट लेकर के आता हूँ वो जेन्युइन है कि नहीं। तो चलिए वीडियो को हम कंटिन्यू करेंगे। अब ये रिस्टार्ट हो जाएगा और रिस्टार्ट होने के बाद हमारा ये बोर्नियो ओपन हो जाएगा और बोर्नियो ओपन हो जाने के बाद मैं आपकी इसको अपडेट बहुत अच्छा देने वाला हूँ। अब बस जैसे ही लॉगिन कर देंगे हमारा यहाँ पे बोर्नियो ओपन हो जाएगा। और चलिए आगे वीडियो में हम देखते हैं। जैसे ही अपडेट हो जाता है तो ये ऑटो लॉगिंग होता है, ऑटो फिर से रीस्टार्ट होता है और ऑटो रीस्टार्ट होने के बाद ये हमारा ओपन हो जाएगा। और ओपन होने के बाद हम देखेंगे कि जो यहाँ पे अपडेट आया था फ्रेंड्स वो एक्चुअल में अपडेट आया कि नहीं आया। तो मैं यहाँ से फिर से एक बार और आपको फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दिखाऊंगा कि जो इसके बग थे वो बग दूर हुए कि नहीं हुए। मुझे बहुत अच्छा लगा जो इसका बग था वो फाइनली दूर हो चुका है, क्योंकि जब हम स्कीमेटिक डायग्राम में किसी कंपोनेंट या किसी को हम ट्रेस करते थे या किसी कंपोनेंट्स को हम ढूंढते थे, फाइंड करते थे या जूम करते थे, बहुत सारा एक बग था जो कि बोर्नियो वालों ने बहुत ही अच्छा अपडेट हमेशा डाल रहे हैं और हमेशा अपडेट कर रहे हैं।
तो मैंने सोचा इसके अपडेट के बारे में एक्सप्लेन कर दूं। तो आपको यहाँ पे अपडेट जो भी है, तो मैं अभी स्कीमेटिक डायग्राम को ओपन करूंगा और आपको स्कीमेटिक डायग्राम को ओपन करने के बाद आपको मैं बताऊंगा कि जो एरर था वो सॉर्ट आउट हुआ कि नहीं हुआ। तो फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल में अगर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे हमारे नए वीडियो आपको तुरंत मिले। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ फ्रेंड्स कि जो हम सीधा इसमें देखो जो ऐड हो चुके हैं यहाँ पे पीसी, लैपटॉप, मॉनिटर, यहाँ पे स्कीमेटिक डायग्राम, विड मैप और यहाँ पे हार्डवेयर सोल्यूशन जो कि सबसे बेटर है। आप हार्डवेयर सोल्यूशन जो कि एक चीज़ मैं और आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा हार्डवेयर सोल्यूशन में कि यहाँ पे आप हमेशा एक चीज़ नोट करिएगा, जो कि मैं हमेशा जो भी अपडेट आएगा मैं आपको हमेशा बहुत जल्द मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ Realme C3 के ऊपर, लाइट सेक्शन के ऊपर, डिस्प्ले ग्राफिक्स सेक्शन के ऊपर, सारा परफेक्ट वीडियो होगा जो कि आप उसको देखेंगे हमारे चैनल में आने वाले में, मैं बहुत जल्द डालने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिएगा, मैं एक चीज़ जो दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पे इनपुट आउटपुट वैल्यू और यहाँ पे जीआर करके एक है, जहाँ पे आप ये देखिए, पहली चीज़ तो आप ये देखिए, दूसरी चीज़ एक और मैं आपको दिखाना चाहूँगा, फ्रंट नेटवर्क वाईफाई और यहाँ पे ब्लैक डायग्राम और ब्लैक कॉम्ट हेडफोन माइक, ठीक है। देखिए ये जो है वोल्टेजेस, कभी आपकी इस लाइन शॉर्ट होती है, सारी चीज़ें हैं। मैं ऐसे एक पीडीएफ और खोल रहा था जिसमें आपको नोट थ्री में मैं खोल रहा था, तो उसमें आपको सारा हर एक जगह का जीआर लिखा हुआ है कि बैटरी कनेक्टर पे कितना जीआर आना चाहिए हमारा और कहाँ पे, तो मैं वो भी दिखा देता हूँ आपको फ्रेंड्स। ये देखिए डायोड वैल्यू लिखा हुआ है यहाँ पे फुल, और यहाँ पे स्कीमेटिक, और यहाँ पे सारा चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। तो डायोड वैल्यू, तो ये जो डायोड वैल्यू है ना, जो डायोड वैल्यू क्या होता है फ्रेंड्स, आपको एक्चुअल जीआर बताता है कि वहाँ पे एक्चुअल जीआर रीडिंग कितनी आनी चाहिए। तो देखिए ये जो ही मैं दिखाना चाहता था, जो यहाँ पे लिखा हुआ है ऊपर डायोड, इन्होंने ये ऐड किया है। फाइनली इसका जो फ्रेंड्स बिग अपडेट था, जो कि यहाँ पे आप हमेशा इसको वॉच किया करिए। देखिए हर चाहे इसमें कनेक्ट कैमरा कनेक्टर हो, बैक कैमरा का देखिए यहाँ पे दिखा रहा है यहाँ पे कितना जीआर आना चाहिए, हर एक पिन का जीआर 504, 505, 506, ये एक्चुअल जीआर इन्होंने ऐड किया हुआ है। बहुत ही बेस्ट लगा मेरे को, क्योंकि ये शायद आपको नॉलेज नहीं है तो आप बिल्कुल इसमें वॉच करिए, क्योंकि हर एक सेक्शन का आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि ये देखिए हमारी पावर की है, लिखा भी हुआ है प्रॉपर तरीके से पावर की, इसमें हमारा कितना एक्चुअल जीआर आना चाहिए, क्योंकि एक हमारा ग्राउंड है और दूसरा हमारा चार सौ इकहत्तर यहाँ पे यहाँ पे रीडिंग आनी चाहिए, जीआर आना चाहिए यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, बहुत ही बेटर है। अगर आपको ये नॉलेज नहीं था तो मैं यहाँ पे ये अपडेट कर दिया आपको, क्योंकि हर एक मॉडल का यहाँ पे आपको लिखा होगा डायोड वैल्यू। डायोड वैल्यू मतलब जब आप मल्टीमीटर से चेक करते हैं तब आपको यहाँ पे डायोड रेंज में रख करके, बी मोड में रख करके आप उसकी जीआर को एक्चुअल देखते हैं। तो यहाँ पे आप दूसरी चीज़ और दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा एलसीडी कनेक्टर है, जो कि एलसीडी कनेक्टर पे कितना क्या वोल्टेज आना चाहिए, क्या जीआर आना चाहिए, किसमें ओएल आना चाहिए, किसमें बीप आना चाहिए, सारा चीज़ यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है। यहाँ पे देखिए फर्स्ट में हमारा ओएल है और यहाँ पे आप देख सकते हैं फिर हमारा थर्ड पे जो हमारी थर्ड वाली पिन है वो हमारी चार सौ तिरपन रीडिंग आनी चाहिए, जो कि बीएसपी की लाइन है, और वीएसएन बीएसपी ये दो लाइनें होती हैं, वो प्लस माइनस वोल्टेज फाइव माइनस और वोल्टेज प्लस प्लस फाइव।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा चीज़ यहाँ पे कितना एक्चुअल जी आना चाहिए, सब कुछ यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा है। और शायद ये आपको अपडेट नहीं पता था तो अपडेट जरूर करिए। हर एक सेक्शन सिम कनेक्टर में भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए सिम कनेक्टर ये हमारा है। सिम कनेक्टर में भी एक्चुअल क्लॉक डाटा और रिसेट वीसीसी पे कितना रीडिंग आना चाहिए, ये सारा यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, जो कि बहुत ही अच्छा बोर्नियो टूल का ये जो अपडेट है मैं आपको बताना चाहूँगा बहुत ही बेटर है। और चलिए दूसरा अपडेट मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब आप कभी स्कीमेटिक डायग्राम को फाइंड करते हैं, या तो डायरेक्ट वैल्यू हो गई, ये तो आपका वोल्टेज, क्योंकि यहाँ पे वोल्टेज भी लिखा हुआ है कि वोल्टेज आप कहाँ कहाँ पे कितना वोल्टेज आता है, आप देख सकते हैं 1.2। और यहाँ पे हमारे जो वोल्टेजेस हैं वो कहाँ पे क्या क्या वोल्टेज आ सकता है, ये सारा चीज़ अपडेट है फ्रेंड। तो चलिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पे कि अब आपका जो स्कीमेटिक डायग्राम है, क्योंकि ज़्यादा देर ना करते हुए मैं डायग्राम को खोलता हूँ। डायग्राम को खोलने के बाद आपको मैं बताऊँगा कि कोई भी एक मॉडल ले लेते हैं पर्सनली, कोई भी जैसे कोई भी एक मॉडल ले लेते हैं हम यहाँ पे ओप्पो का ही ले लेते हैं, ओप्पो का कोई सा भी एक मॉडल, क्योंकि मैं आपके सामने लाइव खोल रहा हूँ कि अगर कोई बग होगा, कोई एरर होगा तो आपके सामने मैं लाइव देखूंगा, क्योंकि लाइव जो मैं इसका सोल्यूशन था, जैसे देखिए वाइट है और ये ब्लैक कॉम्बिनेशन था, तो जब ये ब्लैक और वाइट, तो इसका डायग्राम भी हम खोल लेते हैं। और डायग्राम खोलने के बाद हम इस पेज को थोड़ा बड़ा कर लेते हैं जिसमें हमें प्रॉपर तरीके से समझ में आए। तो देखिए ये हमारा डायग्राम हो गया, ये हमारा डायग्राम हो गया। डायग्राम को भी आप पढ़ा करिए बहुत ही अच्छे तरीके से। तो ये देखिए लेआउट, लेआउट में क्या था कि इसके जो कलर कॉम्बिनेशन था, जब हम कंपोनेंट को ढूंढते थे, जब इस कंपोनेंट को हमें ढूंढना होता था तो बहुत सारी दिक्कतें होती थी ब्लैक कॉम्बिनेशन के कारण। अब इन्होंने जो कलर का बग था वो भी दूर कर दिया है। तो चलिए फाइनली अब देखते हैं कि क्या दूर हुआ है कि नहीं हुआ है। तो किसी एक सेक्शन पे हम प्रॉपर छोटा सा आपको एक वीडियो बता देते हैं कि कैसे आपको फाइंड आउट करना होता है। तो सपोज यहाँ पे एक इस कनेक्टर पे हम जाते हैं, इस कनेक्टर की लाइन को हमें ट्रेस करना है और इस कनेक्टर में एक दो कॉम्पोनेंट्स को हम फाइंड करते हैं, छोटे कॉम्पोनेंट को वो मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं। तो सबसे पहले हम इस कनेक्टर पे गए, जो कि सबसे अच्छा लगा कि आपको यहाँ पे डबल क्लिक करना है और यहाँ पे सर्च आइकन पे हो जाएगा, जो कि अभी ये जिंगजाओ में था, हुजिंगजू में था, कि आप बहुत ही इजी तरीके से आप चला सकते थे, यूज़ कर सकते थे। वैसा ही सेम फील आपको यहाँ पे भी लगेगा। आप माउस का स्क्रॉल, ये देखिए स्क्रॉल डाउन करके, ये देखिए माउस का स्क्रॉल डाउन करके आप इसको जूम इन जूम आउट कर सकते हैं बहुत ईजिली तरीके। मैं आपको बेसिक से बेसिक जानकारी दे रहा हूँ, जो कि आपको डायग्राम चलाने में काफ़ी हेल्प हेल्प होगी। तो चलिए हमने यहाँ पे डबल क्लिक किया तो ये देख सकते हैं बहुत इजी वे में अब यूज़ हो रहा है। बोर्नियो बहुत अपडेट हो चुका है, काफ़ी अपडेट हो चुका है। मैं रिकमेंड करूंगा कि आप बोर्नियो ज़्यादा से ज़्यादा परचेस करें, जिससे कि आपको ये मोबाइल जो हमारा हार्डवेयर फील्ड है आपको काफ़ी हेल्प मिले इस वीडियो में, क्योंकि मैं सॉफ्टवेयर से रिलेटेड वीडियो में ऐसा डालता रहता हूँ। अभी हार्डवेयर वार्डवेयर भी एक वीडियो आपको लिए डालने वाला हूँ। तो फाइनली चलिए हम डायग्राम पे चलते हैं। डायग्राम में चलने के बाद जो हमने वहाँ पे डबल क्लिक किया था, इसको राइट क्लिक करिए, पेस्ट करिए, आपको बहुत ईजी वे में और चलाने में मज़ा आ जाएगा। तो देखिए आप सीधा हम कहाँ पे पहुँच गए फ्रेंड्स, ये देखिए कनेक्टर पे हम पहुँच गए, जिसका बग था, क्योंकि हमें कॉम्पोनेंट ही ढूंढते रह जाते थे, हम सेक्शन को ही ढूंढते रह जाते थे। पर यहाँ पे देखिए एक हाईलाइट हो चुका है कलर, और यहाँ पे देखिए हम कनेक्टर पे पहुँच गए हैं। ये हमारा डिस्प्ले का कनेक्टर था, जो कि हम यहाँ पे रियलमी सी टू का पहुँच चुके हैं।
तो फिलहाल हम किसी एक कंपोनेंट को हम फाइंड करते हैं जो कि यहाँ पे सी ए बी सी की लाइन है। ये अब सी ए बी सी की लाइन में एक रजिस्टर लगा हुआ है, तो इस रजिस्टर को हम देखेंगे कि ये रजिस्टर कहाँ पे लगा हुआ है। तो चलिए हमने इसको डबल क्लिक किया, देखिए यहाँ पे जैसे हमने डबल क्लिक किया यहाँ पे फटाक से सर्च हो गया। तो सर्च का मतलब ये कॉपी हो गया, तो इसको आप डबल क्लिक करिए और यहाँ पे फिर से पेस्ट कर दीजिए। देखिए वही register zero R nine two four. अब इसको हम करेंगे नेक्स्ट, देखिए फटाक से ये हमारा फाइंड कर लिया, जो कि मैंने कोई भी नहीं, मैं लाइव कर रहा हूँ आपके सामने। ये कैसे आप कंपोनेंट, क्योंकि जब आप कंपोनेंट को ढूंढते थे तो बहुत सारी दिक्कत होती थी, जब आप किसी लाइन को भी ढूंढते थे तो बहुत सारी दिक्कत होती थी फ्रेंड्स, मैं सही बता रहा हूँ। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कोई भी बग और कोई भी एरर नहीं आया, बहुत ही ईजी तरीके से। तो चलिए एक दो कंपोनेंट और ढूंढ लेते हैं कि वो कंपोनेंट कहाँ पे लगे हुए हैं। तो चलिए एक कैपेसिटर है जो कि लगा हुआ है, तो कैपेसिटर को भी देख लेते हैं कि कैपेसिटर कहाँ पे है। तो डबल क्लिक हमने किया और उसके बाद फटाक से हम जाएंगे लेआउट में और यहाँ पे डबल क्लिक और यहाँ पे कर देंगे पेस्ट और कर देंगे नेक्स्ट। तो देखिए फ्रेंड्स बहुत ही ईजिली तरीके से अब जो हमारा ये जो बोर्नियो था, मैं पहले बोर्नियो मैं खुद नहीं चलाता था क्योंकि मुझे ये जो कंपोनेंट ढूंढने में बहुत सारी दिक्कतें होती थी, क्योंकि ब्लैक पे ब्लैक कलर आता था, काफ़ी सारी दिक्कत होती थी। बट यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड, चुटकी में आप किसी भी कंपोनेंट को फाइंड कर सकते हैं कि वो कंपोनेंट कहाँ पे लगा हुआ है। तो आई होप ये बोर्नियो अब बहुत अपडेट हो चुका है। आपको जो डायोड वैल्यू के बारे में मैंने बताया, आपको जो मैंने डायग्राम कोई बग के बारे में बताया, कलर के बारे में कि कलर कॉम्बिनेशन इसका जो ख़राब था। अब यहाँ पे देख सकते हैं एक कंपोनेंट चलिए और मैं ढूंढ लेता हूँ। तो इस कंपोनेंट को ढूंढने के लिए चलिए मैं इधर आता हूँ। एक रजिस्टर यहाँ पे लगा हुआ है सीरीज में, ये हमारा एलईडी की लाइन है, तो इसमें हम डबल क्लिक किया आर नाइन थ्री वन। अब हम गए लेआउट में जाएंगे, लेआउट में जाने के बाद हम इसको डबल क्लिक करके पेस्ट कर देंगे और देखिए फटाक से ये रजिस्टर हमें यहाँ पे मिल गया जो कि सीपीयू के पास लगा हुआ है। देखिए तो फ्रेंड ये कितना इजी हो चुका है। पहले ये जब सर्च करता था, जैसे आप कंपोनेंट को फाइंड करते थे तो पता नहीं कहाँ ढूंढने के लिए चला जाता था। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ये बोर्नियो का अपडेट मैं जो आपको दे रहा हूँ, आई होप इस बोर्नियो के अपडेट से आप बहुत सर्टिफाइड होंगे कि जो अपडेट था इसका जो कलर कॉम्बिनेशन जब हम स्कीमेटिक डायग्राम और लेआउट में फाइंड करते थे तो काफ़ी दिक्कतें होती थी, अब वो दिक्कत खत्म हो चुकी है। दूसरी चीज़, हमेशा आप जब करेंगे तो हमेशा किसी भी फ़ोन का जब हार्डवेयर सोल्यूशन आप देख रहे हो, जैसे अब सपोज फिर मैं किसी को फटाक से हाईलाइट कर देता हूँ। चलिए हम वीवो की बात कर लेते हैं, वीवो का कोई भी एक मॉडल ले लेते हैं, Y ninety one, Y ninety five को ऐड कर दिया है। अब देखते हैं इसमें डायोड वैल्यू है कि नहीं। अगर डायोड वैल्यू है तो हमेशा उसको एक कॉपी पेन में रीड करिए। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है डायोड मोड, ये जो डायोड मोड लिखा हुआ है ना फ्रेंड्स, हमेशा हर एक मॉडल में इन्होंने ऐड कर दिया है, जो कि आपको पहले से पता है तो कोई बात नहीं है, अगर नहीं पता है तो बिल्कुल कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए ये आ, सब में जी आर एक्चुअल लिखा हुआ है कि डाटा लाइन में 512, रिसेट लाइन में 509 और यहाँ पे 529। ये काफ़ी बहुत अच्छा लगा मुझे। और ये देख सकते हैं यहाँ पे ये हमारा डिस्प्ले कनेक्टर है एलईडी का, किसमें कितना रीडिंग आना चाहिए, हर एक परफेक्ट रीडिंग। अगर यहाँ पे बी बैट पे की हम बात करते हैं, बी बैट पे अगर हमारा बी एस आई और बी टाइम पे और हमारा बी बैट पे अगर रीडिंग ज़्यादा आता है, 312 से ऊपर आता है, तो हमारा फ़ोन नहीं होगा, वो लीकेज या हॉप कंडीशन, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट करिए और हमारे चैनल को स्मार्ट टेलीकॉम को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए। Thank you so much, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.